हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय channel. आज हम पढ़ने वाले हैं Binary codes. अब देखिए, Binary codes के, के से पढ़ने से पहले मैं बता दूं, हमारे जो ये कंप्यूटर होते हैं, माइक्रो प्रोसेसर होते हैं, ये क्या होते हैं, इंग्लिश लैंग्वेज को तो समझते नहीं हैं। जो हम इंग्लिश लैंग्वेज जो हम यूज़ करते हैं स्क्रीन पे, वो उनके समझ नहीं आती। तो हम उसके पीछे जो लॉजिक क्या होता है, जो भी हमारा जो डेटा होता है उसमें नंबर्स हो सकते हैं, स्पेशल करेक्टर्स हो सकते हैं, सिंबल्स हो सकते हैं। स्पेशल करेक्टर और और अल्फ़ाबेट्स इन इनके लिए तो कोई वो होता नहीं है, बाइनरी वो नहीं फाइंड कर सकते हैं। तो हम क्या करते हैं, इनको असाइन करते हैं कि इस नंबर के लिए बाइनरी ये होगा। उसके बाद जब वो डेटा प्रोसेस किया जाता है तो तब जाके कंप्यूटर उसको समझता है, देन फिर इंफॉर्मेशन को आगे प्रोसीड करता है। अब ये सारे कोड्स को, इन्हीं सारे कोड्स को हम क्या कहते हैं, Binary codes. अब देखिए, Binary codes जो होते हैं सिक्स टाइप के होते हैं मेनली। पहला होता है वेटेड कोड, सेकंड होता है नॉन वेटेड, थर्ड होता है रिफ्लेक्टिव, फोर्थ होता है सिक्वेंशियल, फिफ्थ होता है अल्फा न्यूमेरिक एंड सिक्स होता है error detecting and correcting code. Weighted code, weighted code का मतलब इसमें, इस वाले कोड में हर एक बिट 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 जो होगी एक वेट को रिप्रेजेंट करेगी। जैसे मैं लिखता हूँ ज़ीरो वन वन, यहाँ पे क्या है, हर एक वेट का मतलब, यहाँ पे मैं लिखता हूँ, थोड़ा नीचे लिख देता हूँ, यहाँ पे क्या होगा, ज़ीरो वन वन मैंने लिखा, तो यहाँ पे क्या ये पहली वाली बिट वो रिप्रेजेंट कर रही है टू की पावर ज़ीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू। तो यहाँ पे क्या हर एक बिट बिट जो ये बिट बिट मतलब ज़ीरो वन ये वाले, ठीक है। तो हर एक का इस वाले ज़ीरो का मतलब है टू की पावर टू से मल्टीप्लाई, इस वाले वन का मतलब है टू की पावर वन से मल्टीप्लाई, इस वाले वन का मतलब है टू की पावर ज़ीरो से मल्टीप्लाई, ठीक है। तो ये क्या होता है, वेटेड में क्या होता है, हर एक बिट जो हर एक बिट बिट के लिए एक वेट असाइन किया जाता है, ठीक है। तो इसके एग्जाम्पल है, इसके एग्जाम्पल क्या क्या है, B C D eight four two one, ये इसका एग्जाम्पल है। नेक्स्ट देखिए नॉन वेटेड। नॉन वेटेड क्या होता है, इसमें हर, जैसे इसमें था हर एक बिट के लिए वेट असाइन था, नॉन वेटेड में क्या होता है, हर एक बिट के लिए वेट असाइन नहीं होता, इसमें रैंडमली चलता है, ठीक है। तो ये इसके एग्जाम्पल क्या क्या हो गए, इसके एग्जाम्पल हो गए X S three, X S three and gray code. Third होता है reflective code. Reflective code means अगर किसी नंबर का नाइन्स कॉम्प्लीमेंट उस नंबर के यानी एन के के आ, के आ, उस एन के नंबर के कोड वर्ड का वंस कॉम्प्लीमेंट ले लूं, अगर वो इक्वल आ जाए तो उसे हम कहते हैं Reflective code. कैसे, एग्जाम्पल देखते हैं यहाँ पे देखो, Reflective code क्या होता है, अगर किसी नंबर, कोई नंबर एन है, ठीक है, अगर इसका मैं वंस कॉम्प्लीमेंट ले दूं बाइनरी में, है ना, वंस कॉम्प्लीमेंट ले दूं, अगर वो किसके इक्वल आ जाए, नाइन माइनस एन के, ठीक है, यानी नाइन कॉम्प्लीमेंट ऑफ एन के, तो हम उसे क्या कहते हैं, Reflective code. एग्जाम्पल, अब देखिए एग्जाम्पल देखते हैं इसका, पहले इसका एग्जाम, इसमें क्या कौन कौन से कोड आते हैं वो देखो। Four two four two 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 one, four two two one reflective code होगा, उसमें सारे डिजिट का सम जो होगा नाइन होगा। देखो चार दो छः और दो छः और दो आठ और एक नौ, ठीक है। दूसरा आता है six four two minus three, six four two minus three, देखिए छः और चार दस और दो बारह में से तीन गए नौ, तो ये इसके एग्जाम्पल हो गए। अब देखिए मैं इस वाले कोड से मैं लिखता हूँ six four two minus three से, सिक्स फोर यहाँ पे ये लिख रहा हूँ मैं six four two minus three. इसमें मैं अगर मैं फाइव को रिप्रेजेंट करना चाह रहा हूँ तो फाइव को कैसे लिखूंगा मैं, देखिए कैसे लिख सकता हूँ फाइव को, चार जो छः, ये कैसे लिख पाऊंगा मैं इसको, वन जीरो वन वन। देखो चार छः और दो आठ और तीन, आठ में से तीन गए पाँच, तो मैं कैसे लिखता हूँ फाइव को, अगर मेरा नंबर फाइव है डिजिटल उसमें डेसिमल में, तो फाइव को कैसे लिखना होगा मुझे, इस वाली बिट को, इस वाली बिट को, इसको ऑन करना पड़ेगा, इस जो जिसको ऑन नहीं करना उसको ऑफ रखो। तो फाइव को मैं कैसे लिखूंगा वन जीरो वन वन, यानी एन इक्वल टू हो गया मेरा फाइव। अगर मैं इसका वन जीरो वन वन, इसका वंस कॉम्प्लीमेंट लो, कितना हो जाएगा, वंस कॉम्प्लीमेंट कितना होगा इसका, जीरो जीरो वन जीरो, ठीक है। वो किसके इक्वल होना चाहिए, नाइन माइनस एन के, तो नाइन माइनस एन निकालो इसका, नाइन माइनस एन कितना हो जाएगा, नाइन माइनस एन, एन की जगह कितना फाइव, ये आया फोर। फोर को मैं कैसे रिप्रेजेंट करूंगा इस नंबर सिस्टम में, जीरो, ठीक है, इस वाली बिट को ऑन करना पड़ेगा फोर वाली को, बाकी की सबको क्या करूंगा मैं ऑफ करूंगा। देखिए दोनों दोनों ये इक्वल आए या नहीं, अगर किसी नंबर का का मैं वंस कॉम्प्लीमेंट ले दूं और वो किसके आ इक्वल आ जाए उसके एन माइनस वन कॉम्प्लीमेंट के, तो उसे हम क्या कहते हैं, Reflective code. Reflective code के लिए क्या कंडीशन है, जो भी कोड यूज हुआ उनके सारे डिजिट का सम कितना होना चाहिए, नाइन होना चाहिए, ये इसके लिए नेसेसरी कंडीशन है। थर्ड होता है हमारा सीक्वेंशियल कोड। सीक्वेंशियल कोड क्या होता है, ये इस ये वो कोड होते हैं जिसमें कोई भी दो सक्सेसिव कोड के बीच का डिफरेंस वन होता है। दो कोड होंगे उनके बीच का डिफरेंस कितना होना चाहिए, वन होना चाहिए। ऐसे कोड को हम सीक्वेंशियल कोड कहते हैं, ठीक है। इसके एग्जाम्पल हो गया एक्सेस थ्री, इसके एग्जाम्पल है एक्सेस थ्री कोड, ठीक है, एक्सेस थ्री कोड इसका एग्जाम्पल है। नेक्स्ट देखिए alpha numeric. Alpha numeric code जो होते हैं ये क्या होते हैं, इंफॉर्मेशन के, के लिए काम आते हैं हमारे पास। जब हमें कम्युनिकेशन होती है उसका कम्युनिकेशन कराना हमें प्रिंटर्स कंप्यूटर्स के बीच में, तो ये वहाँ पे यूज़ होते हैं। ये क्या होता है, एक सेवन बिट कोड होता है। ये इसका एग्जाम्पल है ASCII, American code, American standard code for information interchange. इस एस्काई कोड इसका एग्जाम्पल हो गया। तो ये किस लिए का, काम आते हैं, कम्युनिकेशन के, ठीक है। ये क्या सेवन बिट कोड है, ये ये याद रखना, ये बहुत पूछा जाता है उसमें वाइवा में, सेवन बिट कोड है ये। नेक्स्ट है हमारा error detecting and correcting code. Error detecting दो तरह के होते हैं, एक तो पैरिटी हो गया, दूसरा Hamming code. देखिए अगर के, हम जो जैसे किसी सिग्नल को भेजते हैं, एक सेकंड मैं यहाँ पे समझाता हूँ। देखिए हम जो अपना, हमारे पास क्या होता है, ट्रांसमीटर होता है जो क्या करता है, सिग्नल को ट्रांसफर करता है, ठीक है। वो कहाँ से होके गुजरता है, चैनल से होके गुजरता है, ठीक है। चैनल को यानी एक मीडियम हो गई, जैसे एयर हो गया। देन वो कहाँ से होके गुजरेगा, कहाँ पे पहुंचेगा वो, रिसीवर पे। अब देखिए यहाँ से हम, हम कोई कोड भेजते हैं तो वो किसकी फॉर्म का होगा, बाइनरी के फॉर्म में होगा, ठीक है। यहाँ से जो कोड भेजेंगे हम किसमें होगा, वो बाइनरी फॉर्म में होगा, यानी वन जीरो जीरो वन इनकी फॉर्म में होगा, इस टाइप से होगा, ठीक है। अब यहाँ से हमने को, कोई कोड भेजा है, यहाँ पे क्या हो सकती है, एनवायरनमेंट में नॉइस प्रेजेंट हो सकती है, ठीक है। नॉइस हमारे उसमें प्रेजेंट हो सकती है जो कंपोनेंट्स हम यूज़ कर रहे हैं। तो नॉइस क्या हुआ, नॉइस क्या एक तरह का सिग्नल है, तो वो क्या कर सकता है, इन वन जीरो जीरो वन को क्या कर सकता है, ये ये चेंज कर सकती है नॉइस। नॉइस क्या कर सकती है, कैन चेंज जीरो जीरोस और वंस, वंस या जीरो को चेंज किया तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, हमारा जो डेटा, डेटा में भी, डेटा में भी चेंज हमें जो यहाँ से मिलेगा, ये आया डेटा हमने भेजा था, यहाँ पे जीरो वंस इसकी वजह से चेंज हो गए, तो डेटा में भी चेंज हो गया यहाँ पे, ठीक है। तो हम अब हमें कैसे पता लगेगा जो हमने भेजा था वो करेक्ट है या नहीं। अब दो तरह के होते हैं, या हम क्या करते हैं, या तो उसके साथ एक्स्ट्रा बिट भेजते हैं। अगर उससे पता लगाने के लिए हमने मान लो हमें पता लगानी है कि हमने डेटा भेजा उसमें दो जीरोज़ है, ठीक है, फोर बिट का है वो, उसमें दो जीरोज़ है। अगर हमें यही डेटा सेम ऐसे मिल जा रहा है तो हम समझेंगे कोड हमारा करेक्ट है।
अगर जीरो, दो जीरोज नहीं है, अगर एक जीरोज है मान लो, तो हम, हमें क्या पता लग जाएगा वो डेटा चेंज हुआ, इसका मतलब हमारा जो डेटा चेंज हो गया, मतलब करेक्ट जो इन्फॉर्मेशन भेजी थी वो नहीं पहुंची। तो ऐसे, ऐसे डे-, जो डेटा को करेक्ट वो करता है, डिटेक्ट करता है, उसे कहते हैं एरर डिटेक्टिंग कोड। और जो डेटा को क-, डिटेक्ट भी करे और ठीक भी करे, ठीक है, करेक्ट भी करे, उसे कहते हैं error detecting and correcting code. तो एरर जो को डिटेक्टिंग कोड का एग्जाम्पल है पैरिटी सेकंड, और जो डेटा को करेक्ट करे वो क्या है हमारा Hamming code. ठीक है, ये सारे कोड्स के बारे में इंफॉर्मेशन थी। आ, और एक चीज और देख लेते हैं, comparison between BCD and binary. Binary और बीसीडी में क्या फर्क हुआ? Comparison between binary and BCD, binary and BCD मैं इसको एक एग्जांपल के थ्रू समझाता हूं। अब देखिए कोई नंबर है, मान लो, मान लो ट्वेल्व, ठीक है, तो ट्वेल्व है, इसको मैं अगर मैं बाइनरी में मुझे लिखना क्या, कैसे रिप्रेजेंट करूंगा मैं इसको बाइनरी में, बाइनरी में क्या, क्या होगा इसको रिप्रेजेंट करने का तरीका, वन वन जीरो जीरो बाइनरी में ऐसे लिखते हैं इसको। अगर मुझे ये डेसिमल नंबर सिस्टम है, अगर इसी ट्वेल्व को मुझे रिप्रेजेंट करना हो किसमें, बी सी डी में, तो मैं कैसे करूंगा, मैं इस फोर के लिए अलग, अ, फोर डिजिट में कोड लिखूंगा और इस वन के लिए अलग फोर डिजिट में कोड लिखूंगा। तो फो-, टू के लिए फोर डिजिट में क्या होता है, जीरो जीरो वन जीरो, ठीक है, और वन के लिए कितना हो जाएगा, जीरो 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 वन। क्या डिफरेंस दिख रहा यहाँ पे? सेम नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए क्या हुआ, चार बीट लग रही थी, यहाँ पे सेम नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए जो डेसिमल में एट बीट लग रही है। तो number of bits required to represent a number is more required in BCD as compared to binary. ठीक है, बाइनरी में चार लग रही थी तो बीसीडी में कितनी लगी हैं, आठ डिजिट लगी हैं सेम नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए। ठीक है, नेक्स्ट से पढ़ेंगे अभी हम, अभी इसमें और पढ़ना बीसीडी एडिशन वगैरह। ओके, थैंक यू, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।